बिस्मिल्लाइ रख्मानर वाहिए मैं अस्सलाम अलेकों विल्कम बैक टू मैं चैनल आज हमारा जो टॉपिक जो है वो थोड़ा से डिफरेंट है अपने लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले में आपको जो है वो एक पिच्चर दिखाऊंगी अभी आप अपने स्क्रीन पर एक पिच्चर देख रहे हैं ठीक है यह पिच्चर जो है वो आप सब को पता होगी यह किस इसके पिच्चर है आप मेंसे अकसर लोग जो है वो अभी जो है वो वीडियो को close करने लगी होंगे लेकिन प्लीज ऐसा मत कीजिए आज मैं आपको एक बहुत अच्छी information देने जा रही हूँ इसके लिए आपने मेरी वीडियो जो है वो end तक मस देखनी है आज का जो मेरा लेक्चर है वो इसी पिच्चर पर बेस करेगा question arises is it scissor or scissors which one is correct ठीक है मैं आपकी इस confusion को आज अपने लेक्चर में finish करूँगी सबसे पहले हम definition देख लेते हैं कि ये है क्या चीज this basically a cutting instrument having two blades ये basically जो है वो एक cutting instrument होता है आप इसको की help से जो है वो कहीं भी जहां भी आप कहीं बैठे हों आप के रहे ये carry करना बहुत ही सी होता है आप इसकी help से जो है वो cut कर सकते हैं हम इसको scissors क्यों कहते हैं क्योंकि इसके two blades होते हैं आप picture में देख सकते हैं इसके blairs होते हैं ठीक है इसके नीचे दो hands बने हुए हैं इन hands इन blairs की वज़ा से हम इसको scissors बोलते हैं क्योंकि ये एक से ज़्यादा जब कुछ चीज होती है तो वह plural की category में आ जाती है तो ये एक से ज़्यादा है इसके दो blairs दो hands है ठीक है basically ठीक है जिसके वरह से आप इसक कहते हैं scissors not scissor it is basically a noun and is treated as a plural noun ये basically एक noun भी है और इसको हम as a plural treat करते हैं अगर आप किसी sentence में word scissors use नहीं करना चाहते तो आप pair of scissors use करेंगे अगर आपके पास एक ही scissors है ठीक है if there are more than one आप क्या use करेंगे two pairs of scissors अगर two से भी स्यादा है three pairs of scissors ठीक है pair of scissors word जो है or scissors both are correct आप तोनों में से जो आपका दिल करता है आप use कर सकते हैं ये दोनों grammatically correct है ठीक है I am repeating it again and word scissors होता है ठीक है not scissors आप word scissors sentence में use कर सकते हैं अगर आप scissors word use नहीं करना चाहते तो आप pair of scissors use करेंगे अगर आपके पास एक से ज्यादा scissors है तो आप कहेंगे two pairs of scissors or three pairs of scissors scissors मैं उमीद करती हूँ आपको मेरा ये lecture जो है वो आज का बहुत पसंद आया होगा मुझे comment box में जो है वो जरूर बताईएगा आपको मेरा lecture कैसा लगा और अपने friends के साथ relatives के साथ share करना मत भूलिएगा thanks for watching my video हुआ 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 हाँ